हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. हमने पीछे आ, कुछ वीडियो बनाए जिसमें कि हमने कुछ टैबलेट्स के बारे में आ, कि आपका जो erectile dysfunction है या फिर आपको टाइम का कोई इशू यदि रहता है या फिर आपको स्ट्रेंथ नहीं रहती है, आप प्रोलॉन्ग नहीं कर पाते हैं लव मेकिंग को या इंटीमेसी को, तो उसके बारे में हमने कुछ टैबलेट्स के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात की और हमने ये बताने की कोशिश की कि यदि आप इस तरीके से कोई स्टिमुलेशन के लिए कोई टैबलेट खाते हैं तो उसके साइड इफ़ेक्ट से आपको नुकसान हो सकता है, शारीरिक मानसिक रूप से आप बीमार हो सकते हैं। तो कंटिन्यूस उसके बाद एक क्वेरीज़ है जो लोग क्लिनिक में भी पूछते हैं, सोशल मीडिया पे भी रेगुलर एक दवा बात पूछी जाती है कि हमें यदि erectile dysfunction है, टाइम का इशू है, इरेक्शन नहीं आता है, आ, बहुत ही फ्रीक्वेंटली हम डिस्चार्ज हो जाते हैं, टाइम को नहीं सस्टेन कर पाते, और यदि कोई डायग्नोस्ड प्रॉब्लम है erectile dysfunction या टाइम का कोई इशू है या फिर आ, हम उसको सस्टेन नहीं कर पाते, तो आखिर क्या दवाई हम खा सकते हैं, कौन सी वो दवाई हो सकती है, फिर वो क्या tablet है। तो आज हम बात करेंगे मेडिसिन ऑफ लव, प्यार वाली गोली के बारे में, उस गोली के बारे में, उस tablet के बारे में जिससे कि आप अपने प्यार को सस्टेन कर सकते हैं, ड्यूरेशन को बढ़ा सकते हैं, टाइम को सस्टेन कर सकते हैं। और यदि आपको erectile dysfunction है या इम्पोटेंसी है इन फर्स्ट स्टेज, तो आप उसको ट्रीट भी कर सकते हैं। TADALAFIL के बारे में हम बात करेंगे। TADALAFIL एक बहुत ही कॉमन साल्ट है जो नाउअडेज बहुत ही फ्रीक्वेंटली अवेलेबल है और लोग इसको पर्सनल यूज़ से, फार्मासिस्ट के रिकमेंडेशन से या फिर इवन the doctor के रिकमेंडेशन से भी खाते हैं, या फिर वो गूगल करके भी गूगल गुरु से पूछ लेते हैं। तो TADALAFIL के बारे में बात करेंगे। इसके बारे में कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आपको जानना चाहिए और उसके जानने के बाद ही आप इस दवाई का इस्तेमाल करें। TADALAFIL आपको generic में भी मिल जाएगा और ब्रांडेड में भी मिल जाएगा। ब्रांडेड में मेगालिस के नाम से और generic में TADALAFIL के नाम से ये दवाई अवेलेबल है। बट आप बेटर है कि आप generic लें, TADALAFIL लें, सिप्ला कंपनी का या फिर जो दूसरी मैनकाइंड, इन सब के ही अवेलेबल हैं और generic brand भी अवेलेबल हैं। तो TADALAFIL जो tablet है वो 2.5 मिलीग्राम, 5 मिलीग्राम, 10 मिलीग्राम, 20 मिलीग्राम इस तरह से स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। तो मैं आपको पर्सनली एडवाइस ये करूँगा कि आप मिनिमम डोज से स्टार्ट करें, 2.5 या 5 मिलीग्राम डोज से स्टार्ट करें और आप एक दिन पहले, यानी एक दिन पहले इसको खाएं या फिर कम से कम दो तीन घंटे पहले इस tablet को लें। जनरली हम जो बेसिक मिस्टेक ये करते हैं कि tablet खाने के बाद थर्टी मिनट या टेन मिनट्स या वन आवर्स में ही हम ये महसूस करते हैं कि हमें एक हाई इरेक्शन होना चाहिए, हमारी बॉडी, हमारा ब्रेन तैयार होना चाहिए और हमारे पास एक collection of energy and collection of hormones, sperm होना चाहिए जिससे कि हम सेक्स को प्रोलॉन्ग कर पाएँ। लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है और देखा ये जाता है कि दो तीन बार, दो चार बार वो TADALAFIL हम लेते हैं तो हमें अच्छा लगता है, हम परफॉर्म कर पाते हैं, बेटर परफॉर्म कर पाते हैं, लेकिन उसके बाद वो दवाई कोई काम नहीं करती है। उसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण होता है वो गलत डोज का लेना होता है। आप यदि हायर डोज से स्टार्ट करेंगे तो उससे ना केवल आपके शरीर को नुकसान होगा बल्कि उससे आपको कोई फ़ायदा भी नहीं होगा एक टाइम के बाद। तो TADALAFIL को यूज़ करने का सबसे सही तरीका है कि you have to start with a minimum dose, two point five से फाइव करें और फाइव से टेन करें और एटलीस्ट थ्री आवर्स पहले आप वो ले लें या फिर एक दिन पहले ले लें आप। तो उसकी एक प्लानिंग है, एक तरीका है और उसका एक डोजेज है। कुछ केसेस में प्रोस्टेट के जो केसेस होते हैं या फिर जिन लोगों को हम सस्टेन करने के लिए, स्ट्रेंथ को सस्टेन करने के लिए जो हल्की फुल्की जिनको वीकनेस होती है, उनको लोअर डोज हम देते हैं और वो लोअर डोज बहुत अच्छा काम भी करती है। तो आप लो डोज से स्टार्ट करें और फिर आफ्टर सम टाइम आप अपनी डोज इंक्रीज़ भी कर सकते हैं। तो ये तो डोजेज़ की बात रही और इसको लेने के तरीके की बात रही। TADALAFIL का जो इस्तेमाल है वो erectile dysfunction वाले लोग कर सकते हैं, टाइम के लिए कर सकते हैं, सस्टेन करने के लिए कर सकते हैं और हार्डनेस का यदि इशू है तो वो लोग भी ये TADALAFIL tablet ले सकते हैं। इसके बाद आता है कि साइड इफ़ेक्ट क्या है। साइड इफ़ेक्ट अगेन आपको हेडेक होगा, कफ एंड कोल्ड लगेगा, आपको थोड़ा सा फॉगी हो सकता है, कई बार देखा जाता है कि नेज़ल कंजेशन हो जाता है आपको और अनईजीनेस महसूस होता है, बट ये बहुत टेम्परेरी सिम्टम्स होते हैं। यदि आप लो डोज से स्टार्ट करते हैं तो ये सिम्टम्स, साइड इफ़ेक्ट वाले जो सिम्टम्स हैं बहुत ही मैनेजेबल होते हैं, बहुत ही मिनिमम होते हैं और टाइमली ये डिज़ोल्व भी हो जाते हैं। अब बात ये आती है कि कितने टाइम ड्यूरेशन के अंदर हम ये ले सकते हैं। बेटर और सही तरीका और सही यूज़ ये है कि वीक में एक बार ही आप TADALAFIL लें, फाइव या टेन मिलीग्राम एक दिन ही, तो आप फोर टाइम्स यानी महीने में चार बार ये दवाई ले सकते हैं, यानी once in a week. Once यदि आप वीक ये दवाई लेते हैं, मिनिमम डोज लेते हैं, तो इसका कोई बहुत ज़्यादा मेजर साइड इफ़ेक्ट नहीं आएगा और आपको हेल्थ संबंधित बहुत ज़्यादा नुकसान भी नहीं होगा। लेकिन यदि आप इसकी हायर डोज लेते हैं और बहुत फ्रीक्वेंटली यदि आप इस दवाई को लेते हैं तो आपको फिर इसके साइड इफ़ेक्ट के कारण कुछ स्वास्थ्य संबंधी नुकसान भी हो सकता है। तो ये सब कुछ ना करें। बेटर ये है कि आप अपने डॉक्टर से, फिजिशियन से या काउंसलर से या फार्मासिस्ट से डिस्कस करने के बाद ही ये tablet लें। कुछ लोगों को देखा जाता है कि erectile dysfunction नहीं होता, वो लोग फर्स्ट टाइम, बहुत सारे पेशेंट कहते हैं कि हम फर्स्ट टाइम करना चाहते हैं और एक कॉन्फिडेंस, एक एनर्जी के लिए, एक ड्यूरेशन को बढ़ाने के लिए हम ये सपोर्ट चाहिए, हमें ये tablet चाहिए। बहुत सारे लोग कहते हैं कि वंस मैं इसको एक बार ट्राई करना चाहता हूँ। तो मैं आपको एक क्लियरली बात बोल दूँ कि यदि आपका टाइम नॉर्मल है, आप एक हेल्दी इंसान हैं और आपको कोई इरेक्शन का, ड्यूरेशन का यदि कोई इशू नहीं है तो आप इस tablet का इस्तेमाल ना करें। इससे कोई क्लिनिकली बहुत ज़्यादा फ़ायदा ये नहीं होगा। ये उन लोगों को फ़ायदा करेगी जिनका कि ड्यूरेशन कम है, इरेक्शन का प्रॉब्लम प्रॉब्लम है और हार्डनेस का प्रॉब्लम है। यदि आप नॉर्मल हैं, हेल्दी इंसान हैं, आपको कोई बीमारी नहीं है, आप यंग एज में हैं, तो इस tablet के इस्तेमाल से आपको बहुत बड़े कोई फ़ायदे नहीं होंगे और आपको उल्टा इससे नुकसान ही होगा। तो for the craze, for the trial और फॉर द वन टाइम और एनहांसमेंट के लिए इस दवाई को लेने लेना कोई अकलमंदी नहीं है, कोई बहुत ही इंटेलिजेंट मूव नहीं होगा। अब मैं दूसरे पॉइंट पे आता हूँ कि टाइम का जो पॉइंट है, बहुत सारे लोगों में एक मिथ है टाइम को लेके कि 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट या 8 मिनट ये सब होता है। ये सब हॉलीवुड, बॉलीवुड और इमेजिनेशन में और ड्रीम में हो सकता है। रियल में जो एवरेज, स्टैंडर्ड एवरेज है दुनिया का, वो 4 मिनट है और एक नॉर्मल इंसान का जो टाइम है वो 2 मिनट से 6 मिनट के अंदर या 5 मिनट के अंदर ही होता है। जो हम एक्सटेंडेड टाइम है, जो कहते हैं कि भाई 8 मिनट हो गए, 10 मिनट हो गए, 20 मिनट हो गए, वो कोई एक्टिव पेनिट्रेशन वाला टाइम नहीं होता है, वो पैसिव वाला टाइम होता है। पैसिव पेनिट्रेशन वाला टाइम है कि या आप एक अवस्था में अपने को बस सस्टेन करने के लिए उसको कंटिन्यू करते हैं। जो एक्टिव पेनिट्रेशन वाला टाइम है, एक्टिव इन्वॉल्वमेंट का टाइम है, एक्टिव स्ट्रोक वाला टाइम है, वो टू टू फाइव मिनट ही होता है और उससे ज़्यादा नहीं होता है। तो आपको बेसिक बात समझनी है। उसके बाद इफ़ यू फील कि आपको कोई वीकनेस है, हार्डनेस का इशू है, erectile dysfunction है और कोई इम्पोर्टेंसी आपको डेवलप हो रही है, तो आप अपने factor like smoking, obesity, stress और स्लीपिंग, इसको ठीक करें। प्लस आप अपने पार्टनर के साथ एक डेवलप करें एक केमिस्ट्री, तो फिर ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। Thank you very much and take care yourself.